नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम हिंदी के 30 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। आप सभी लोग एक एक प्रश्न को ध्यान से देखिए, जिसका उत्तर पता है आप लोग उसे कमेंट में जरूर बताइए, ठीक है। और इस वीडियो को आप practice के तौर पर देखिए, लास्ट में आप लोग पूरा स्कोर बताइएगा कि 30 में आपका इसमें से कितना सही हो रहा है, ठीक है। पहला प्रश्न है आपके सामने, कौन वर्ण घोष नहीं है, आपको बताना है। ए, छ, अ और ड। आप लोग बताइए इसमें आपका सही ऑप्शन क्या होगा। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आप ये समझ जाइए कि घोष वर्ण किसे कहते हैं और अघोष वर्ण किसे कहते हैं, क्योंकि इनसे संबंधित प्रश्न एग्जाम में बनता है। तो देखिए दोस्तों, जितने भी स्वर होते हैं, जितने भी स्वर होते हैं वह घोष वर्ण के अंतर्गत आते हैं, और जितने वर्ग होते हैं प्रत्येक वर्ग से तीसरा, चौथा और पांचवा जो वर्ण होता है वह घोष वर्ण के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे ए और आ ये दोनों स्वर हैं, और स्वर हैं तो इसलिए आपका ये घोष वर्ण है। ड देखिए, ये जो है टा वर्ग में तीसरे स्थान पर आता है, टा ठ डा। तो यहाँ पे आप देखिए तीसरा, चौथा और पांचवा वर्ण जो आता है वह भी आपका घोष होता है, तो इसका मतलब डा भी आपका घोष है। अब यहाँ छ देखिए, छ बच रहा है, इसका मतलब यही ऑप्शन सही होगा। लेकिन यह जो है घोष क्यों नहीं है, आप ये समझ जाइए। छ क्या है, छ आपका अघोष वर्ण है। अघोष वर्ण किसे कहते हैं दोस्तों, प्रत्येक वर्ग का पहला और दूसरा वर्ण जो होता है, प्रत्येक वर्ग का पहला और दूसरा वर्ग वर्ण जो होता है वह आपका अघोष वर्ण होता है। तो छ किस वर्ण में आता है दोस्तों, छ आपका च च वर्ग में आता है, और च पहला वर्ण है, छ आपका दूसरा वर्ण है, और ये पहला दूसरा वर्ण जो होता है यह आपका अघोष वर्ण होता है। तो इसलिए आपका इसमें बी ऑप्शन सही है, या घोष नहीं है, ठीक है। तो इसे आप लोग जरूर ध्यान से देखिए। नेक्स्ट है, किस शब्द में री स्वर नहीं है, आपको यह बताना है। कृपा में री लगा हुआ है, कृष्ण में भी री लगा हुआ है, दृष्टि में भी री है, रिवाज में री नहीं लगा हुआ है, ठीक है। तो ये आपका जो है डी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा कि ये वाला री आप देख रहे हैं ना, ये वाला री नहीं लगा हुआ है रिवाज में, इसलिए आपका ये रिवाज सही हो जाएगा, यही आपको बताना था। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, किन ध्वनियों को अनुस्वार कहा जाता है? स्वर के बाद आने वाले नासिक की ध्वनियां, स्वतंत्र रूप से उच्चारित ध्वनियां, स्वर के साथ आने वाली ध्वनियां, व्यंजन के बाद में आने वाली ध्वनियां। तो आप लोग बताइए अनुस्वार किसे कहते हैं? तो दोस्तों आप देखिए इसमें आपका सही जवाब होगा स्वर के बाद आने वाली जो नासिक ध्वनियां होती हैं उन्हें हम अनुस्वार कहते हैं, ठीक है। अनुस्वार दोस्तों इसका जो उच्चारण होता है वह नाक से होता है, ठीक है। और स्वतंत्र रूप से आने वाले जो ध्वनियां होती हैं दोस्तों उसे हम क्या कहते हैं, स्वर कहते हैं। तो यह भी आप लोग जानते रहिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखिए और लास्ट में स्कोर बताइए कि आपका तीस में कितना सही हो रहा है।
नेक्स्ट है, किस शब्द में गुण संधि है? आप लोग बताइए। सिंधुर्मी, भारतेंदु, नारीश्वर, लोकेश्वर। आपका सही जवाब क्या होगा दोस्तों इसमें बताइए। गुण संधि का उदाहरण इसमें आपका भारतेंदु है। क्या है दोस्तों? भारतेंदु यह जो है गुण संधि का उदाहरण है। इसका संधि विच्छेद करेंगे तो क्या होगा? भारत धन इंदु, मतलब कि आ और ई के मेल से यहाँ पे ए हो रहा है, इसलिए यहाँ पे गुण संधि हो जाएगा। ठीक है, लोकेश्वर की बात करें तो यह कौन सी संधि का उदाहरण है दोस्तों? यह वृद्धि संधि का उदाहरण है और सिंधुर्मी आपका दीर्घ संधि का उदाहरण है। तो ध्यान से सभी प्रश्नों को देखिए, ऐसे ही प्रश्न एग्जाम में देखने को मिलेंगे। वृक्षाया का संधि विच्छेद बताइए। वृक्षाधन छाया, वृक्षाधन छाया या वृक्ष वृक्ष धन छाया। तो इसमें आपका सही जवाब क्या होगा? वृक्ष धन छाया होगा। ठीक है, वृक्ष धन छाया यह जो है वृक्षाया का संधि विच्छेद है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये जो है कौन सी संधि का उदाहरण है दोस्तों? तो यह आपका जवाब क्या होगा इसमें? व्यंजन संधि का उदाहरण है। नेक्स्ट प्रश्न है, समश्रु का शब्द का तद्भव रूप क्या होगा? क्या होगा? मूछ, अश्रु, आंसू, ससुर। आपका सही जवाब होगा मूछ होगा। ठीक है, ये जो है तद्भव रूप होगा मूछ। चलिए नेक्स्ट देखेंगे, विपरीत अर्थ का बोध कराने वाले शब्द को क्या कहते हैं? क्या पर्यायवाची शब्द कहेंगे या विलोम शब्द, समानार्थक शब्द, एकार्थक शब्द? आसान प्रश्न है, आप लोग बताइए। विपरीत अर्थ का बोध कराने वाले शब्द को दोस्तों हम विलोम शब्द कहते हैं। क्या कहते हैं? विलोम शब्द कहते हैं। इसे आप लोग ध्यान से देख लीजिए। नेक्स्ट देखेंगे अब, वर्ण वर्ण शब्द का अर्थ नहीं है तो आपको बताना है रंग, आकाश, जाति, अक्षर। देखिए वर्ण का मतलब होता है रंग भी होता है, जाति भी होता है, अक्षर भी होता है, लेकिन आकाश जो है ये वर्ण का अर्थ नहीं होता है दोस्तों। ठीक है, तो इसमें आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। आप लोग कमेंट में बताते चलिए आपका स्कोर क्या हो रहा है। कौन सा शब्द कमल का पर्यायवाची नहीं है? तो आप लोग बताइए इसमें कमल का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है? जलज, अंबुज, मनसिज, पंकज। आपका सही जवाब क्या होगा? मनसिज। दोस्तों यह कमल का पर्यायवाची शब्द नहीं है, यह किसका पर्यायवाची शब्द है आप लोग बताइए। यह जो है दोस्तों कामदेव का पर्यायवाची शब्द है। किसका है? मनसिज जो है कामदेव का पर्यायवाची शब्द है। मदन हो गया, मनसिज हो, हो गया, पंचसर हो गया, काम हो गया, अनंग हो गया, ये सब जो है कामदेव के पर्यायवाची शब्द हैं। और यहाँ पे जो जलज, अंबुज, पंकज लिखा है यह सब कमल का पर्यायवाची शब्द है। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे अब, इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, सभी लोग ध्यान से देखिए। जिसका मन व ध्यान दूसरी तरफ हो उसके लिए एक शब्द क्या होगा आप लोग बताइए। मनन होगा या फिर वेश्यान होगा या मनवा या अन्य मनस्क होगा? आपका सही जवाब क्या होगा? अन्य मनस्क। जिसका मन व ध्यान दूसरी तरफ हो उसके लिए एक शब्द अन्य मनस्क होता है। चलिए, अभिधा शब्द में शब्द शक्ति में क्या होता है? वाच्यार्थ प्रकट होता है, लक्ष्यार्थ प्रकट होता है, व्यंग्यार्थ प्रकट होता है, विचित्र अर्थ प्रकट होता है। आपका सही जवाब होगा दोस्तों इसमें अभिधा शब्द में वाच्यार्थ प्रकट होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखेंगे अब, भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं, क्या आता है आपका? पशु पक्षी, गुण दोष, दिशाएं या आभूषण। देखिए दोस्तों, भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आपका गुण और दोष आते हैं। क्या आते हैं? गुण और दोष, ये आपका जो है भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आता है, इसे आप लोग ध्यान रखना। नेक्स्ट प्रश्न है आपके सामने, मदन काली पतलून पहनकर खेलने आया में विशेषण बताइए। विशेषण क्या है? काली, पतलून, मदन, खेलने। आप लोग बताइए इसमें सही जवाब क्या होगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो लिखा गया है काली पतलून, पतलून कैसी है? काली है। काली क्या है? ये एक विशेषता बता रहा है, ठीक है। तो यहाँ विशेषता बताने वाले को क्या कहते हैं? विशेषण कहते हैं। तो काली आपका क्या हो जाएगा? विशेषण हो जाएगा। ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। वहां मोहन के कोई नहीं था, आपको विकल्प भरना है, क्या भरा जाएगा आप लोग बताइए? या और अलावा अथवा। आपका सही जवाब होगा अलावा, वहां मोहन के अलावा कोई नहीं था, ठीक है। तो ऐसे प्रश्न भी देखने को मिल सकता है। हमें सफलता मिलने तक प्रयास करना चाहिए, इस वाक्य में तक क्या है? समुच्चय बोधक है, क्रिया विशेषण है, संबंध बोधक है या विस्मयादि बोधक अव्यय है? आप लोग बताइए इसमें आपका सही जवाब क्या होगा। तो दोस्तों इसमें आप देखिए, जिस हमें सफलता मिलने तक, इसमें देखिए हमें सफलता मिलने तक प्रयास करना चाहिए, इसमें आपका संबंध बोधक अव्यय है। कौन सा है दोस्तों? संबंध बोधक अव्यय है। यहाँ पे देखना कि जहां पे तक आ जाए, ठीक है, भर आ जाए, बिना आ जाए, बाद आ जाए, द्वारा आ जाए, ये सब आ जाए तो समझ जाना कि वहां पे संबंध बोधक अव्यय होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखेंगे, को और के लिए किस कारक के चिन्ह है। देखिए यह भी इंपॉर्टेंट है, कारक से भी प्रश्न जरूर बनता है, तो इसको आप लोग जरूर तैयार करके जाइएगा। संप्रदान कारक, करण कारक, अपादान कारक या संबोधन कारक। तो को और के लिए इसमें आपका कौन सा कारक है दोस्तों? संप्रदान कारक है। कारक को आपको तैयार करके जाना है। को और के लिए किस कारक के चिन्ह है? ये जो है संप्रदान कारक के चिन्ह है, ठीक है। और कर्ता इसमें, और आपको हम बता दे रहे हैं, एक बार आप सुन लीजिए, कर्ता का क्या होता है? ने, कर्म को का होता है को, करण का से के द्वारा, संप्रदान का को के लिए, अपादान का से अलग होने के अर्थ में, संबंध का की के रारी रे, अधिकरण में पर, संबोधन हे हो अरे, ठीक है। तो इसे आप लोग याद करके जरूर जाइएगा। नेक्स्ट है, उद्देश्य और विधेय किसके अंग है आपको बताना है, वाक्य का, शब्द का, अर्थ का, रचना का। तो उद्देश्य और विधेय ये दोस्तों किसके भेद हैं? वाक्य के अंग हैं। किसके अंग हैं? वाक्य के अंग हैं। उद्देश्य दोस्तों किसे कहते हैं? वाक्य में जिसके बारे में कुछ कहा जा रहा हो उस, उसको जो है क्या कहते हैं? उद्देश्य कहते हैं, ठीक है। और वाक्य में उद्देश्य के बारे में जो कुछ भी कहा जाता है वह आपका विधेय कहलाता है। तो यह भी आप लोग जानते रहिए। तेंदुलकर ने एक ओवर में पांच छक्के लगाए, इस वाक्य में उद्देश्य क्या है? छक्के है, तेंदुलकर है, ओवर है, पांच है। आपका सही जवाब क्या होगा? तेंदुलकर। तेंदुलकर इसमें आपका क्या है दोस्तों? यह जो है इसमें उद्देश्य है, क्योंकि तेंदुलकर इसमें क्या है? कर्ता भी है, और जो कर्ता होता है वह क्या होता है? उद्देश्य होता है। विराम चिन्ह का नाम बताइए। विराम चिन्ह से प्रश्न आता है, अर्ध विराम का है या विराम का है या अल्प विराम का है? आपका जवाब क्या होगा दोस्तों? आपका जवाब होगा इसमें अर्ध विराम का यह चिन्ह है। नेक्स्ट देखेंगे, किसी कठिन शब्द को स्पष्ट करने के लिए किस विराम चिन्ह का प्रयोग होता है? तो जल्दी जल्दी दोस्तों इसे practice के रूप में देखिए, लास्ट में आप लोग स्कोर जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और कमेंट में बताइए कि यह वीडियो आपको कैसा लग रहा है। किसी कठिन शब्द को स्पष्ट करने के लिए किस विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? विवरण चिन्ह का या निर्देशक का या कोष्ठक का या उपविराम का? तो आप लोग बताइए इसमें आपका सही जवाब क्या होगा दोस्तों? आपका सही जवाब होगा कोष्ठक का, ठीक है। सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। कठिन शब्द को स्पष्ट करने के लिए दोस्तों कोष्ठक विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। अवसर का लाभ उठाना के लिए उपयुक्त शब्द आप लोग बताइए। क्या बहती गंगा में हाथ धोना होता है, आकाश पाताल एक करना या फूलना समाना, अंगारों पर पैर रखना? आपका सही जवाब क्या होगा दोस्तों इसमें आप लोग बताइए। अवसर का लाभ उठाना, इसका क्या मतलब होता है? बहती गंगा में हाथ धोना, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। अवसर का लाभ उठाना का मतलब बहती हुई गंगा में हाथ धोना यह होता है, ठीक है। और इसमें आप देखेंगे आकाश पाताल एक करना, आकाश पाताल एक करने का क्या मतलब होता है कि सारा प्रयास कर डालना, ठीक है, सारा प्रयास कर डालना। फूला ना समाना, ठीक है, फूला ना समाना, इसका अर्थ क्या होता है दोस्तों? अत्यंत प्रसन्न हो जाना। अंगारों पर पैर रखने का मतलब क्या होता है? जानबूझकर हानिकारक कार्य करना। चलिए, बाधा डालना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? पाला पड़ना, रोड़ा अटकाना, बरस पड़ना। आपका सही जवाब क्या होगा? बाधा डालने का अर्थ होता है दोस्तों रोड़ा अटकाना, ठीक है। तो इसे भी आप लोग ध्यान से देख लीजिए। अपना हाथ जगन्नाथ का अर्थ क्या होता है? मनमानी करना, यह तो नहीं है। अपना हाथ पूजनी होता है, अपने हाथ से काम करना ही उपयुक्त होता है, या अपने हाथ से दान करना। तो आप लोग बताइए इसमें आपका सही जवाब क्या होगा? आपका सही जवाब होगा इसमें अपने हाथ से काम करना ही उपयुक्त होता है, मतलब कि अपना हाथ जगन्नाथ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। मैं तुम सबको खूब समझता हूं, तुम सब एक जैसे हो के लिए उपयुक्त शब्द क्या होगा? चोर चोर मौसेरे भाई, एक ही थैली के चट्टे बट्टे, या केर बेर का संग, या जैसे नागनाथ वैसे सांपनाथ। आपका सही जवाब होगा एक ही थैली के चट्टे बट्टे, बी ऑप्शन, ठीक है। इसमें आपका सही जवाब हो जाएगा एक ही थैली के चट्टे बट्टे। नेक्स्ट है, अधिसूचना का प्रकाशन कहाँ होता है आपको यह बताना है। तो राजपत्र में, समाचार पत्र में, सूचना पत्र में, तो समाचार पत्र, सूचना पत्र, समाचार पत्र, ये दोनों तो गलत है। राजपत्र मतलब गजट, इसमें जो है अधिसूचना का प्रकाशन किया जाता है, ठीक है। सरकारी स्तर पर जो अधिसूचनाएं होती हैं इनका प्रकाशन भारतीय राजपत्र के लिए हो, में किया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट जब देखेंगे, निविदा सूचना का उद्देश्य क्या होता है आप लोग बताइए। निविदा सूचना का अर्थ क्या होता है? सामान की आपूर्ति करवाना, यह भी इसका उद्देश्य होता है, सही है। सामान की नीलामी भी सही है, निर्माण कार्य करवाना यह भी सही है। उपरोक्त सभी ऑप्शन इसमें आपका सही है, ठीक है। नेक्स्ट है, किसी कार्य कार्यालय द्वारा एक साथ अनेक प्रेषितियों को भेजा जाने वाला शासकीय पत्र, ज्ञापन या आदेश क्या कहलाता है आप लोग बताइए। तो आपका इसमें सही जवाब क्या होगा? परिपत्र, विज्ञापन, अधिसूचना, आवेदन। आवेदन गलत है, विज्ञापन गलत है, अधिसूचना भी नहीं है, ये आपका परिपत्र होता है। क्या होता है? परिपत्र आपका इसमें दोस्तों सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, चलिए नेक्स्ट यहां से है आपका, इसमें दोस्तों गद्यांश को पढ़कर उत्तर देना है, तो जल्दी से गद्यांश को पढ़ लेते हैं। कुसंग का ज्वर सबसे भयानक होता है, यह केवल नीति और सद्वृत्ति का ही नाश नहीं करता बल्कि बुद्धि का भी क्षय करता है। किसी युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो वह उसके पैरों में बधी चक्की के समान होगी जो उसे दिन रात अवनत के गड्ढे में गिराती जाएगी, और यदि किसी अच्छी होगी तो सहारा देने वाली बाहु के समान होगी जो उसे निरंतर उन्नत की ओर उठाती जाएगी। तो आप लोग अब प्रश्न का उत्तर बताइए, इस गद्यांश का शीर्षक क्या होगा दोस्तों? कुसंग की महत्ता, अच्छी संगत, युवा पुरुष या संगति? आप लोग बताइए। तो इसमें आपका सही जवाब क्या होगा दोस्तों? सही जवाब होगा संगति। क्या होगा? यहाँ पे संगत के बारे में बताया गया है और इस गद्यांश का जो शीर्षक है वह है आपका संगत। नेक्स्ट है, कुसंग का अर्थ बताना है। कुसंग का अर्थ क्या है? कुशल साथी, कक्षा के साथी, संगत के साथी या बुरी संगत? तो कुसंग का अर्थ होता है दोस्तों बुरी संगत से। किससे होता है? बुरी संगत से। सही होगा डी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। लास्ट प्रश्न आपके सामने है, इस गद्यांश का केंद्रीय भाव क्या है? संगत का महत्व, युवा पुरुष, नीति और सद्वृत्ति, उन्नति। तो आपका जवाब क्या होगा इसमें आप लोग बताइए। आपका जवाब होगा संगति का महत्व। ए ऑप्शन आपका इसमें राइट हो जाएगा। इस प्रकार से तीस प्रश्न आपका कंप्लीट हो गया दोस्तों। वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट में जरूर बताइए और आपका स्कोर कितना है यह भी जरूर बताइए, ठीक है। तो अभी के लिए दोस्तों बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।